इंटू 2.40 पैसे under the root ये मैंने solve कर दिया और मैं आपके सामने calculator ले चुगा हूँ अपने हाथों में ये देख लिए इस calculator है आपको लग रहा है कि मैं नहीं कर रहा है ये देखे calculator है इंटू 4 चलिए solve कीजे बहुत बड़ी आंसर आगे हमारा 258 यूनिट्स डेसिमल में आ रहा है मैंने इसको 258 यूनिट्स लिख दिया ठीक है तो आपको 258 यूनिट्स खरीदने हैं एक बारी में आप तभी आप तभी अपनी वेरिबल कॉस्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं और उसके बाद उसमें लिख पास जब भी लिखा और परचेस को सब्सक्षाइब हो दो वो वेरिबल कॉस्ट ही कहना जाता है तो यहां लेख सकते हैं आज परचेसड प्राइस पर यूनिट्स इस कॉंस्ट्स यह इसको आप लिख सकते हैं आज डिसकाउंट हैज नौट बीन सपैसी Hence we can, hence we can, hence we can, ignore purchase cost, purchase cost while calculating, calculating inventory cost, ठीक है जी, तो आपको सम्झाने के लिए जी है, बहले paper मेना लिखें आपको सम्झाने के लिए जी है, तो आएए, मैं अब यहाँ इस question में आपको दो methods बताऊँगा, total variable cost को निकालने के आप लिख ले, total variable cost can be calculated by two methods, दो methods से निकलेगी, method number one, method number one, with the help of equation method, जो अभी अभी उमने पहले question में किया था, equation method मैंने नाम दे थे हैं, वैसे इसका नाम equation method नहीं है, जैसे ordering cost plus holding cost, को अगर हम total करने तो variable cost रिता आएगा, तो method one में देख ले, ordering cost, annual consumption कितनी है, 2400 upon Q, 258 into cost per order, 4 रोपे, plus 258, plus 0, upon 2, into, into, तो देख लें जी, दो रोपे, चालिस बैसे, एक ब्यूजित किया, into 12%, यह आगा है जी, 0.288, 0.288, तो मैं इसको लिखना हूँ, 2400 upon 258, into 4, memory plus 258, divided by 2, into 0.288, memory plus memory recollect, यह आगा है जी, 74 रोपे, 36 रोपे से, बिल्कुल आंसर समय आगा है, यही आंसर है, तो method 1 लिख ले, हमें method 2 कराना जा रहा हूँ, भहुत ही आसान है, method 1 लिख ले, equation method है, मैं method 2 बताऊँगा, दो तरह के methods है, आपने paper में एक ही method से करना है, तो चलिएगी, method number 2 हम लिखने जा रहे हैं, इसमें, method 2, जैसा मैंने आपको एक class में बताया था, last lecture में, कि जब आपको एक cost minimize होती है, total variable cost, तो एक खासियत है, इसका एक feature है, total ordering cost, और total holding cost, दोनों same होंगी, यह बात तो हमें बताएए, उसके basis में हमने formula निकाला था, जो हमें q का formula निकाला था, 2 a c a upon c h, वो जी formula निकाला था, बिल्कुल ठीक है, तो मैं दूसरा method यह कह रहा हो, कि अगर आप total variable cost निकालना चाहें, तो आप उसी formula को, जैसे आपके पास formula कहा था, 2 a c a upon c h under the root q is equal, जैसे आपको थोड़ा से यहाद आगा हो, यह formula बना total variable cost से ही था, जहां पर total variable cost minimum होती है, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, अगर मुझे simple way में करना हो, तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ, 2 a c a तो रहने ही दूँगा, c h उपर ले जाओंगा, तो आप उपर numerator में ले जाएए, दब भी answer से हम आएगा, 2 into 2 into 2400 into 4 into 0.288, आये जी, आये, आये महरबान कसरदार, आये, आये, हम लिख रहे हैं और solve कर रहे हैं, बिल्कुल answer से हम आगया जी, करके देख लीजिए, 74 रुपे 36 पैसे, इसी question का एक next part है, वो कहता है अगर unit price 2 रुपे 40 पैसे, 2 रुपे 40 पैसे तो unit price given है, आप देख लीजिए, मतला purchase price per unit given है, वो कहरा जी अगर हम 2 रुपे 40 पैसे की जगे, purchase price per unit में, को 5 रुपे कर दें, तो फिर क्या रहेगा, in case unit price, तो मैं दुबारा के question कर रहा हूं, in case unit price change from 2 रुपीस 40 पैसा to 5 रुपीस, तो दोस्तों कहा हैंगा बजाव आएगा देख लेतें, नहीं रहेगा क्योंकि आपकी बारा पर्सन तो समझा आथा है, तो लिखें, in case unit price is रुपीस 5, in case unit price is रुपीस 5, then you change होगा, मैं तो कहता हूं, इस equation में, A, CA और CH में कहीं भी change आएगा, तो answer change आएगा, ठीक है, आपको लग रहा है, कि आप इस समय formula रट भी नहीं रहे, और बिना रटे formula के आप काम करते जा रहे हैंगे, आप समय नहीं है, बस मैं question no.7 का अलका सा पताने के बाद, यह lecture को आज यहां पर close करूँगा, और फिर lecture 3 में हम मिलेंगे, question no.7 अगर आप ध्यान से पढ़ लें एक मिनट के लिए, मैं एक मिनट दूँँ आपको, very very important question है, और आपने बताना है कि इस question में नया point क्या है, आपने देखा कि सबसे पहली जो चीज गिवन है आपको annual requirement गिवन और annual requirement जो है, वो 24,000 बेरिंग्स गिवन है, 24,000 बेरिंग्स, annual requirement is 24,000 बेरिंग्स, और holding cost जो गिवन है वो 10 पैसे गिवन तो है लेकिन वो पर मन्थ गिवन है, पर मन्थ गिवन है, मैंने आपको हर बार बताया कि holding cost में मुख्य तोर पर interest rate पर interest rate ही cost होती है, और interest rate per annum होता है, इसलिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि इसको मुझे per annum करना ही होगा, तुझको करना ही होगा, हाँ हाँ इसको मैं एक रुपया बीच पैसे लिखूंगा, पर यूनिट पर annum, पर यूनिट पर annum, मैं इसको लिख रहा हूँ पर यूनिट पर annum, पर यूनिट पर annum, तो आए, आए, पर यूनिट पर annum लिख रहा हूँ, एक रुपया बीच पैसे, बस एक दो मिनट की बात रहे हैं, आप रुपिये, बस खतम ही करने वाले हैं, आए, आए दोस्तों, आप इस कोशन को पढ़ लिजिए एक बार, एनोर रिक्वार्मेंट 24,000 यूनिट है, फोल्डिंग कॉस्ट पर यूनिट पर annum, एक रुपय बीच पैसे है, और एक यूनिट को या एक सेटप को चलाने हैं, अभी मैं आपको नेक्स लेक्चेन बताऊंगा कि सेटप का मतलब क्या है, या सेटप को अभी मौनलीजे, और रिम कास्ट की होती है, मान लीजे कि ऑर्डं कास्ट यह, सेटप, इसए इकोल दू ओर्डं कास्ट। इसएप इसए महन लीजे, ँसको चलाने के 324 रोपें हैं, what would be the optimum run size कितनी units एक setup में बनाए जाए कि जिससे कि आपकी quantity economic आ जाए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया फिर हो कहा रहा है assuming that company has a policy of manufacturing 6000 per run how much extra cost that company is incurring तो चलिए जी बहुत ही बढ़िया बात question में है मैं एक मेंट लगा कर इसको समझा रहा हूं और फिर मैं इस lecture को conclude करूँगा मैं सबसे पहले तो first part लिखना हूं और first part में क्या है क्यों मिकालना है मुझको दोस्तो 2ACA upon CH is equal to 2 into 24,000 into 324 upon एक रुपया बीस पैसे आपको मालूम है कि मैंने एक रुपया बीस पैसे क्यों किया यह मैंने calculator अपने हाथ में ले लिया यकीन ना तो देख लीजे into और मुझे उमीद है कि आप भी calculator से जरूर कर रहे होंगे क्योंकि तभी तो समझाएगा तभी तो जादा समझाएगा यह लीजे 3600 units आ भी गए इसका मतलब एक setup में इस company को 3600 units बनाने चाहिए तभी इसकी cost minimize हो सकती है बहुत बढ़िया दोस्तो एक बात question में लिखी हुए second part में कि अगर यह company 6000 units पहले आप यहां तक note कर ले पहले note कर ले मतलब आप यह कह रहे है कि मारुति सुजिक्वी को एक बारी में कितनी गाड़िया बनानी चाहिए तो मैं कहता हूँ यह 3600 गाड़िया बनानी चाहिए अगर वह 3600 गाड़िया एक बारी में बनाएगी तो उसकी total variable cost minimum आएगी यही सकते है यही सकते है यही सकते है बट second part में अगर आप देखें तो कह रहे हैं कि अगर वह 3600 unit ना बनाए उसकी जगे 6000 बनाए तो उसकी extra cost क्या लगेगी तो बिल्कुल ठीक है हम आ सकते हैं और बता सकते हैं कि extra cost क्या लगेगी तो मैं लिखना हूँ statement showing calculation of total variable cost इन दोनों प्रपोसल में मैं अराम से total variable cost निकाल सकता हूँ और जैसा मैंने कहा पहला प्रपोसल है कि मैं 3600 units बनाता हूँ और दूसरा प्रपोसल है कि मैं 6000 units बनाता हूँ तो यहां पर भी setup cost लगेगी जो ordering cost के बराबर होती है ऐसा मैंने आपको कहा एक मिनट के लिए मान लीजिए और holding cost लगेगी setup cost आप बताइए जी मुझे 24000 units बनाने और मैं एक बारी में 3600 बनाता हूँ तो मैं कितनी बार setup करूँगा जैसे आप पढ़ने के लिए बार बार बीच में उठ जाते हैं तो जब आप दुबारा बैठते हैं तो आपको बैठने में थोड़ा स किला समय लगता है दुबारा से setting करनी पड़ती है बिल्गुल सी तरह से मचीन को जब हम बंद करते हैं वह दौआरा खोलते हैं तो नम मछीन थोड़ा समय लेती है उसी को थो नाम है set up cost उसी को मोघा सेट अब कॉस्ट आये आये महरबान आये आये इन्टू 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 यहां पर हम एक रुपया बीच पैसे तो पहले भी निकाल चुके हैं अब यहां दूसरा भी मैं लिख देता हूं अब आप देख लिजेए वैसे मैंने इसकी सॉलूशन पूरी सॉल्व कर दी है अपने बुक में इसको मैंने पूरा सॉल्व करके दिखाया है आप फिर भी कैल्कुलेट करें क्योंकि कहते हैं जी कैल्कुलेट करने से ही बाते जादा समझ आती है चार एदार तीन सो बीस रुपे मेरा आगया मेमरी री कोलेक्ट करने के बाद यह आगया जी फोर थाउजन एट हंट्रेट नाइंटी सिक्स वह यह पांसो छेत्तर रुपे आगया जी अराम से पहले आप नोट कर ले हमारा आंसर बिल्कूल सेम आगया है 576 सी लिखा हुआ है और मैंने आपको इस प्रेजनेटेशन से बताने की कोशिश किया है कि पांसो छेत्तर रुपे कैसे आया है और 576 रुपीस का डिफरेंस आ रहा है जो मैं लिख चुपा हूँ तो प्लीज आप लिखें लास्ट है what is minimum inventory holding cost what is minimum inventory holding cost दो मैं लास्ट वाट जबने जा रहा हूं वह खाली holding cost पूछ रहे जी ओर कुछ नहीं पूछ रहा और मिनिमम पूछ रहे जी और आपको पता है मिनिमम तो हमेशा एकनोमिक और कॉंटिटी पे होती है तो मैं लिए करहा हूँ मिनिमम होल्डिंग कॉस्ट इसलिए मैंने खाली होल्डिंग कॉस्ट लिखी है मिनिमम होल्डिंग कॉस्ट 2160 रुपीस मिनिमम होल्डिंग कॉस्ट 2160 रुपीस बिल्कुल ठीक है दोस्त लिख लिजे होमवग लिख ले जो मुझे लगता कि जो आपको इस लेक्चर के बाद कर लेना चाहिए वैसे तो मैंने सभी कोश्टन करा दिये हैं फिर भी आप एक दो कोश्टन घर में चाहें त इत्तों फोर्थ घर में करना चाहिए और मैं तो कहाता हूँ करने से पहले आप एक बार पहले इभी कोश्टन को दुबाड़ा से एक बार कर लीजे तो मुझे लगता है बहुत जबर्दस कॉंफॉड़नस आया आपको कोश्टन सिक्स्थ कोश्टन नाइन्थ और कोश्टन कुछ को अपनी क्वेरी इमेल वर्ट साप एसमेस कॉल किसी भी तरह से कर सकते हैं दोस्तों मैं मदद करना चाहता हूं आपकी और मैं चाहता हूं कि लाइफ में आप जल्दी से सक्सेस्फुल बने नमस्कार नमस्कार मिलते हैं दोस्तों